हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है Exercise 6.2 के लिए। Find the number of identical terms in the two sequence. अब फोकस करना इस पे क्या कह रहा है, आपको आइडेंटिकल टर्म्स बनानी है टू सीक्वेंसेस में से, ठीक है, और नंबर ऑफ मतलब कितनी टर्म्स होंगी। तो अगर आप इन दोनों एपी को देखो, from above, from above two APs, first equal, first number identical to is 1। First number जो कि आइडेंटिकल होगा, इक्वल होगा, वो कितना होगा, 1। देखो इसके पास भी 1 है, इसके पास भी 1 है, इक्वल है, कॉमन सेंस की बात है। And last number who identical is 196 और लेस देन 196। कैसे पता भाई? देखो इसमें लास्ट नंबर 197 है, इसमें 197 है ही नहीं, बात ही खत्म हो गई। इसके जस्ट नेक्स्ट नंबर या तो 196 हो सकता है या नहीं हो सकता। अगर 196 हुआ तो 196 196 आइडेंटिकल निकल जाएगा। लास्ट टर्म बता रहा हूं, है ना, या नंबर की जगह टर्म लिख दो, लास्ट टर्म, समझ में आया। और अगर इसका नेक्स्ट वैल्यू 196 नहीं हुआ मान लेते हैं, तो फिर वो कुछ और होगा, लेकिन कुल मिला के 196 से लेस देन होगा। यानी ये तो चीज फिक्स हो गई कि जो फर्स्ट नंबर आइडेंटिकल होगा वो तो 1 होगा दोनों के अंदर, है ना, क्योंकि दोनों में सेम दिख रहा है। लेकिन जो लास्ट नंबर होगा वो 196 हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, ठीक है, या तो इक्वल होगा या फिर उससे लेस देन होगा, ये कंफर्म हो गया है ना। तो जो लास्ट टर्म होगा which identical is less than और इक्वल्स टू 196। बताओ ये चीज समझ में आ गई क्या? बिल्कुल सर आ गई समझ में। आगे बढ़ूं, ठीक है। अब नेक्स्ट सुनना मेरी बात, मैं क्या कहना चाह रहा हूं। अब नेक्स्ट, ठीक है, मुझे यहाँ पे आइडेंटिकल निकालना है, तो मेरा फॉर्मूला होता है A N equals to A plus N minus one into D. D की वैल्यू कितनी होगी, है ना, common difference for one, common difference, तो देखो इसका कॉमन डिफरेंस है फाइव माइनस वन यानी फोर, एंड इसका कॉमन डिफरेंस है फोर माइनस वन थ्री। अगर मैं दोनों को कॉमन लेके चलूं, दोनों को कॉमन लेके चलूं तो मुझे यहाँ क्या निकालना है, इसका एलसीएम ऑफ 4 एंड 3 निकालना, जो कि कितना हो जाता है 12 हो जाएगा एलसीएम आप निकालोगे तो, ठीक है। ये आपका डी हो जाएगा दोनों के हिसाब से। अब दोनों के हिसाब से अगर मैं A N equals to A plus N minus one into D लिखूं तो ए एन की वैल्यू मुझे पता नहीं है, ठीक है, ए की वैल्यू पता है हमें कितनी है, 1 है, एन पता नहीं है, डी की वैल्यू कितनी है, 12 है, और ये हर कंडीशन में लेस देन और इक्वल्स टू 196 होगा। बताओ समझ में आया क्या? ए एन जो है ना, मैं बोल रहा हूँ ऐसा, जो लास्ट वैल्यू है, ए एन क्या होती है, लास्ट वैल्यू होती है, लास्ट वैल्यू या तो 196 होगी या फिर उससे लेस देन होगी। इसको उधर भेज देते हैं अपन, तो कितना बच जाएगा यहाँ, n minus one into twelve less than और इक्वल्स टू 195। समझ में आ गया, ठीक है सर।
ट्वेल्व को हम नीचे भेज सकता हूँ और वन को प्लस कर सकता हूँ ऐसा, है ना। देखो n minus one less than equals to, और क्या हो गया, गया एक सेकेंड, चल जाओ चल जाओ चल जाओ चल जाओ, हाँ one minus one less than equals to one ninety five divide by twelve, ठीक है, n less than one ninety five upon twelve plus one, LCM लेके मैंने उधर भेज दिया उसको ना। अब इसका एलसीएम ले लो, यानी एन की वैल्यू हर सूरत में one ninety five plus twelve upon twelve आएगी। ऐड करो one nine five one two seven eight one. अब मुझे बताओ यहाँ पे क्या समझ में नहीं आया, ठीक है, यानी एन की वैल्यू हर सूरत में लेस देन और इक्वल्स टू होगी वन एट्टी सेवन अपॉन ट्वेल्व के बाद खत्म। अब आप इसको डिवाइड कर दो, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, फाइव ज़ा सिक्सटी, एक मिनट यहाँ पे शायद एडिशन गलत कर दिया मैंने, five six seven nine one ten होगा ये, है ना, एक मिनट, और ये टू जीरो सेवन होगा यहाँ पे, कुछ ज़्यादा ही स्पीड में हो गया मामला ना, टू जीरो सेवन सही कर लेना आप लोग इसको, कर लो यार, एक सेकंड, लो वापस से करो इसको, है ना। यहाँ पे देखो कितना आया था हमारे पास, nine one ten two zero seven आया था, ट्वेल्व से डिवाइड कर रहे हैं हम इसको, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, कितना हो गया eight seven three by twelve mix fraction में। बताओ समझ में आ गया क्या यहाँ तक, क्लियर है यहाँ पे? यानी इसको डिवाइड करने पे मेरे पास सेवनटीन थ्री बाय ट्वेल्व आ रहा है। अब आप मुझे बताओ हर कंडीशन में, मेरा कहने का मतलब है सेवनटीन्थ जो वैल्यू होगी भाई, सेवनटीन थ्री बाय ट्वेल्व का मतलब इससे तो ऊपर वैल्यू जा रही है ना, इससे ऊपर वैल्यू जा रही है, लेकिन मैं क्या कहना हूँ ये एक्चुअल में थ्री फोर जा twelve, seventeen one by four value है ये, यानी एग्जैक्ट वैल्यू क्या है इसके मतलब सेवनटीन वैल्यू जो है ना वो तो इक्वल आएगी आएगी, एन की वैल्यू जो है वो तो इक्वल आएगी आएगी, यानी जो नंबर ऑफ आइडेंटिकल टर्म्स होंगे ना वो सेवनटीन तो होंगे ही होंगे, उससे कम भी लिख सकते हैं हम सिक्सटीन फोर्टीन फिफ्टीन, लेकिन उससे ऊपर नहीं जा सकते अपन, है ना। तो क्या लिखना पड़ेगा हमें यहाँ पे, hence number of identical terms in given sequences are 17। बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है यहाँ पे? मतलब 17 वो नंबर है आपके पास जो आइडेंटिकल है दोनों के लिए, ठीक है, मतलब सेम है कहने का मतलब। ये हो गया क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीटेड।